नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे इस बारे में कि कौन सी ब्लॉकेज होती है, कितनी रिस्की। इस चीज़ को समझने से पहले एक कंसेप्ट समझते हैं हम प्लाक रप्चर का। प्लाक क्या होता है, जैसे चेहरे पे पिंपल आते हैं, उसी तरह से अगर पिंपल फूट गया, रप्चर हो गया, तो वहाँ से ब्लड निकलना शुरू हो जाता है और उस वो ब्लड क्लॉट बन के चेहरे पे लाल रंग का निशान रह जाता है। सेम जो प्लाक होता है ना, वो आर्टरी में एक पिंपल की तरह होता है। जैसे जैसे वो पिंपल बड़ा होगा उसका रप्चर होने का रिस्क ज़्यादा होगा। जैसे ही वो रप्चर होगा उसमें भी एक क्लॉट जमा होगा जो कि आर्टरी का फ्लो को रोक सकता है। उसी को हम बोलते हैं हार्ट अटैक। वैसे तो ज़्यादातर केसेस में ये होता है कि साठ परसेंट से ज़्यादा अगर ब्लॉकेज है तो उसके रप्चर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन साठ परसेंट से कम वाले प्लाक भी रप्चर हो सकते हैं और रप्चर होने के बाद आर्टरी में हंड्रेड परसेंट ब्लॉकेज करवा सकते हैं। उससे हार्ट अटैक की हार्ट अटैक आने की संभावना काफ़ी हो जाती है। कौन सी ब्लॉकेज 100 परसेंट होने से अचानक से जान जाने का खतरा होता है? जो आर्टरीज हार्ट के ज़्यादा हिस्से को सप्लाई करती हैं उन आर्टरीज से ज़्यादा रिस्क है आपकी जान जाने का, जिनको हम नोमेनक्लेचर में नाम डालते हैं लेफ्ट मेन और एलएडी डिजीज़। अगर इन ब्रांच ये मेन वेसल्स होती हैं, अगर इनमें अगर प्लाक रप्चर हो गया, हंड्रेड परसेंट ब्लॉकेज हो गई, तो सडनली आपकी जान जाने का रिस्क बहुत ज़्यादा हो जाता है। इनके अलावा जो नसें होती हैं उनमें भी ब्लॉकेज जाने के बाद रिस्क होता है, but it is very less compare to left main and LAD. तो अगर आपकी छोटी ब्रांचेज में डिजीज़ है तो हाँ रिस्क कम है, अगर बड़ी ब्रांच में डिजीज़ है तो रिस्क बहुत ज़्यादा हो जाता है। परसेंटेज के बारे में अगर बात करें तो जो साठ पचास परसेंट से साठ परसेंट से ज़्यादा बड़ी जो ब्लॉकेज होती है उनका रप्चर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं compare to those who are less than fifty percent. ये जैसे कि हमने बात की थी एक पिंपल के कंसेप्ट के बारे में, जैसे जैसे पिंपल बड़ा होता जाएगा उसके रप्चर होने के रिस्क बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। बट ऐसा नहीं है कि छोटा पिंपल आपका रप्चर नहीं होगा, that also can rupture and that also can cause acute thrombosis और हंड्रेड परसेंट ऑब्स्ट्रक्शन। तो इस इस प्लाक रप्चर को बचाने के लिए हम क्या करते हैं, हम आपको अगर पचास साठ परसेंट से ज़्यादा बीमारी होती है तो हम आपको रिकमेंड करते हैं स्टेंट जहाँ पे ज़रूरत हो ऑब्वियसली, और अगर उससे कम हो तो कभी भी स्टेंट के लिए कोई आपको एडवाइस करेगा नहीं। हम कोशिश ये रखते हैं कि दवाइयों पे वो बीमारी स्टेबल रहे और रप्चर होने के चांसेस बहुत कम हो जाए। तो इसीलिए दवाइयाँ अगर 50 परसेंट से कम है तब भी दवाइयों की ज़रूरत हमें होती है।